Hello friends, welcome back to my channel Nancy's delicious food में आपका स्वागत है। बैक विद अनदर रेसिपी। सो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली पूरन पूरी की रेसिपी जो बहुत मस्त मज़ेदार स्वीट होती है, घी से लथपथ होती है। कभी स्वीट खाने का मन किया, कोई गेस्ट आ गए तो हम झटपट इजीली बना सकते हैं। ये देखिए बहुत मस्त मज़ेदार रेसिपी है। सो इसको बनाने के लिए पहले मैंने तुअर दाल को दो घंटे के लिए भिगो दिया था। अब आप आधे घंटे के लिए भी भिगो के फिर इसको दाल को बॉईल कर सकते हैं। तुअर दाल ही लेनी है या चने की दाल, वो ऑप्शनल है, आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। नॉर्मली ये तुअर दाल डालेंगे तो ही उसका रियल टेस्ट आएगा पूरन पूरी का। तो ये देखिए मैंने नॉन स्टिक पैन ले लिया है, उसमें मैंने दाल मैश करके डाल दी है, बॉईल वाली दाल। फिर उसके बाद मैंने इसमें शुगर ऐड कर दिया है। सारी जैसे जैसे मैंने क्वांटिटी डाली है सारी चीज़ों की, सो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कर दूँगी मेंशन सारा। ये देखिए मिक्स मिक्स करते रहें, सो एकदम सूखा एकदम सूखा सूखा हो गया दाल, एकदम सूखी हो गई। उसके बाद मैंने दो चम्मच उसमें घी ऐड कर दिया है, घी एंड थोड़ा सा मैंने गुड़ ऐड किया। गुड़ का जो टेस्ट आएगा बहुत टेस्टी टेस्टी लगेगा, गुड़ का जो फ्लेवर आएगा। एंड दो इलायची मैंने इसमें ऐड कर दी है कूट के एकदम। ये देखिए एकदम थिक हो जाना चाहिए ये, एकदम जो हम पूरण बना रहे हैं सो थिक हो जाएगा। एंड ये आटा मैंने लगा के रख दिया था, आटे में मैंने ना डाल दिया था नमक एंड तीन चम्मच जितना ऑयल। फिर इसकी पूरियों जितने ऐसी लोइयाँ बना लेंगे। फिर ये देखिए हम इसको बेल के छोटी छोटी पूरियों की तरह बेलेंगे राउंड शेप में। फिर बीच में घी थोड़ा सा लगा के फिर पूरण जो हमने बना के रखा है, जो शीरा भी बोल सकते हैं तुअर दाल का, जो हमने बना के रखा है, उसको गोला बना के बीच में रख स्टफ़ करेंगे। ये देखिए थोड़ा सा मैं ले रही हूँ, थोड़ा सा मतलब थोड़ा ज़्यादा ही डालें क्योंकि फिर टेस्ट नहीं आएगा अंदर, जो पूरण है उसका टेस्ट ज़्यादा नहीं आएगा तो <coughs> मज़ा नहीं आएगा। तो इसे वो थोड़ा बड़ा बड़ा पेड़ा डाल के फिर इसको स्टफ़ करके ये देखिए इसे <coughs> पूरा फिल कर देना है। ये देखिए पूरा फोल्ड कर दिया मैंने अच्छे से और हाथों से इसको थोड़ा थोड़ा टैप टैप करते रहना। फिर टैप टैप करके मैंने इसको बेल दिया है थोड़ा सा बड़ा, ऐसे टैप टैप करके। फिर अब थोड़ा सा मैं इसको बेलूँगी, थोड़ी सी जैसे बड़ी बड़ी थोड़ी पूरी पूरी हम बनाते हैं वैसे। देखिए ना मैंने इसको राउंड शेप में बेल लिया है। फिर मैंने नॉन स्टिक पैन लिया है जिसको मैंने मीडियम फ्लेम पे रखा है, बहुत फास्ट फ्लेम पे नहीं रखा है। मीडियम फ्लेम पे मैं दोनों साइड से धीरे धीरे करके पूरण इसको पूरी को सेकती रहूँगी दोनों साइड से एकदम जैसे गोल्डन ब्राउन जब तक नहीं इसके हो जाएगी तब तक मैं इसको सेकूँगी। उसके बाद मैं ऊपर से घी लगा के देखो फूली फूली कैसे मस्त फूल रही है हमारी पूरन पूरी। हम छोटी छोटी बनाएंगे तो एक नॉन स्टिक पैन पे हम तीन तीन चार चार भी सेक सकते हैं। देखिए गोल्डन गोल्डन ऐसे हो रही है, मस्त पक गई है हमारी। ऊपर से हमने घी ऊपर से लगा दिया है, इसका तो जो टेस्ट एंड फ्लेवर आएगा बहुत मज़ेदार लगेगा। ये हमारी पूरन पूरी बन के रेडी हो गई है। सो ज़रूर से इसको अपने घर पे ट्राई करें एंड मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। एंड अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो please subscribe to my channel and share with your family and friends. मैं ऐसी नई नई यूनिक यूनिक रेसिपीज़ आपके साथ हमेशा शेयर करती रहूँगी। देखिए ये कितनी मस्त मज़ेदार बनी है, ज़रूर से इसको अपने घर पे एक बार ट्राई करके देखना एंड अगर अच्छी लगे तो कमेंट करके मुझे बताना। ये देखिए एकदम पीसेस अंदर से ये जो हमने स्टफिंग किया, स्टफ़ किया है वो भी पूरण भी कितना मस्त मज़ेदार दिख रहा है, खाने में भी बहुत टेस्टी होती है। So thanks for watching.